Hello friends, welcome to my YouTube channel CTET Guru competition zone. Friends, मैं राम सर आपको इस चैनल पे स्वागत करता हूँ। फ्रेंड्स, अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि मेरे वीडियोज़ का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। अगर फ्रेंड्स ये वीडियो आपको पसंद है तो ज़रूर लाइक कीजिएगा। फ्रेंड्स, आज हम आप लोग के लिए लेकर आए हैं क्लास ट्वेल्थ बायोलॉजी का सेकेंड पार्ट, जिसमें हम लोग फ्रेंड्स आज जानेंगे हम लोग क्लास ट्वेल्थ के बायोलॉजी का जो चैप्टर हमने स्टार्ट किया था, चैप्टर नंबर एट, वो चैप्टर था मानव स्वास्थ्य और रोग। उस चैप्टर में हमने कुछ रोगों के बारे में जाना था, कुछ लक्षणों के बारे में, कुछ परिभाषाओं के बारे में जाना था। आज सब लोग देखेंगे फ्रेंड्स इसका दूसरा पार्ट, यानी मानव स्वास्थ्य रोग का part 2 देखेंगे हम लोग, जिसमें देखेंगे मेनली कुछ रोगों के बारे में, कौन-कौन से रोग आपके एग्जाम से रिलेटेड है, कौन आपके रोग आपके जीवन से रिलेटेड है, किन पे ज़्यादा जोर देना चाहिए ताकि आपके एग्जाम में बेटर वे से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी टच हो पाए, साथ ही साथ आपके सब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी टच कर पाए। देखते हैं फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो, आज का चैप्टर मानव स्वास्थ्य और रोग का part 2। फ्रेंड्स, आज सबसे पहले हम लोग को जानना है मलेरिया के बारे में। मलेरिया रोग के बारे में आप सभी से अवगत हैं। मलेरिया एक प्रकार की ऐसी बीमारी है जो हर कोई इससे परिचित है और एक सामान्य रूप में एक बड़े रोग के रूप में जानी जाती है। अगर इनके कारक की बात करें तो वह है आपका प्लाज्मोडियम, यानी प्लाज्मोडियम की वजह से ये जो है आपका मलेरिया आपको होता है, यानी कि प्लाज्मोडियम वो कारक है जिसके वजह से आपको मलेरिया नामक रोग होता है। फ्रेंड्स, अगर हम लोग बात करें इसके कारण के बारे में कि वास्तव में प्लाज्मोडियम वाला जो है आपका ये प्रोटोजोआ, ये वास्तव में प्रोटोजोआ जनित रोग है। ये प्रोटोजोआ आपके शरीर में आखिर एंट्री कैसे करता है? ये प्रोटोजोआ है एक प्रकार का, और प्रोटोजोआ से होने वाला रोग है आपका मलेरिया। वास्तव में यह रोग फैलने का जो कारण है वो है आपका संक्रमित मादा एनफिलीज मच्छर के काटने की वजह से आपके शरीर में प्लाज्मोडियम जो है आपका प्रोटोजोआ है आपके शरीर में फैलता है, जिसके वजह से आपको मलेरिया होता है। फ्रेंड्स, अगर आपको मलेरिया हो जाए तो आपके शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होगा? वो है आपका संक्रमित अंग जो है आपका लाल रुधिर कणिका, जिसे हम लोग आरबीसी कहते हैं, यानी कि रेड ब्लड सेल।
यानी कि आपके बॉडी का आरबीसी इसमें टूटने लगता है, जिसके वजह से आपके शरीर में विभिन्न प्रकार के लक्षण दिखाई पड़ते हैं। यानी कि शरीर में फीवर आने लगता है या फिर अन्य बहुत सारी समस्याएँ आपको दिखाई देने लगती है, जिनके लक्षणों के बारे में भी हम लोग जानेंगे। साथ ही साथ इस मलेरिया को फैलाने वाला प्लाज्मोडियम है, उसके जीवन चक्र के बारे में भी जानेंगे कि आखिर ये प्लाज्मोडियम कैसे एक मनुष्य से दूसरे मनुष्य तक जाता है एवं मलेरिया के जो ये फैलाने वाला प्लाज्मोडियम है, इनका जीवन चक्र कैसे चलता है। फ्रेंड्स, अगर हम लोग बात करें मलेरिया होने के बाद लक्षणों की, यानी कि मलेरिया के क्या लक्षण आपको दिखाई पड़ेंगे, तो उनके लक्षण में जो पहला लक्षण आपको दिखाई पड़ेगा, लगातार तीन से चार दिन के अंतराल पर तेज बुखार। यानी कि जब मलेरिया होगी तो आपको बुखार होगा, तेज बुखार होगा, यानी तीन से चार दिन का गैप देकर, डेली फीवर नहीं हो लेकिन फीवर होगा तीन से चार दिन के अंतराल के बाद। और आपको साथ ही साथ ठिठुरन यानी कि ठंड का भी आभास होगा, ठंड लगकर तब आपको फीवर आएगी। फ्रेंड्स, और अगर तीसरे की बात करें इम्पोर्टेंट, तो कमजोरी, साथ ही साथ अमाशय में भी आपको पीड़ा का आभास होगा, क्योंकि आपका ये आंत वाले हिस्से में, अमाशय वाले हिस्से में ज़्यादा संक्रमण फैलाता है, जिसके वजह से आपको इसमें भी पीड़ा महसूस हो सकती है। अगर फ्रेंड्स, अगर हम लोग बात करें इनके जीवन चक्र के बारे में, यानी मलेरिया के जीवन चक्र के बारे में कि आखिर मलेरिया फैलता है कैसा है, यानी कि कैसे ये मलेरिया आपको संक्रमित करती है, अगर इसके बारे में अगर बात करें हम लोग फ्रेंड्स मलेरिया के जीवन चक्र के बारे में, तो मेनली जीवन चक्र के बारे में जानेंगे तो यह जो है आपका मेन रूप से रक्त रंजित जीवन चक्र है। यानी कहने का मतलब इसमें हम लोग देखेंगे कि कैसे हमारे बॉडी के अंदर यह आरबीसी को प्रभावित करता है, यानी कि रेड ब्लड सेल यानी कि लाल रक्त कणिका को कैसे यह प्रभावित करता है। ये वाला हिस्सा जो है हमारा, ये हमारा मच्छर, और इस मच्छर के काटने की वजह से यहाँ पे यानी कि मनुष्य को हो रहा है संक्रमण। संक्रमण होने के बाद मनुष्य के शरीर में फैल रहा है हमारा बीजाणु। मनुष्य के शरीर में यहाँ फैल रहा है बीजाणु। यह बीजाणु जाने के बाद यह आपके यकृत में साइजाइट के साइजोइट के रूप में रहने लगेगा, यानी कि सहभागी के रूप में, यानी कि सहजीवी के रूप में हमारे आंत वाले हिस्से में यह रहना शुरू करेगा। यह मनुष्य के यकृत के जीवन चक्र यानी यकृत में चलने वाला इसका जीवन चक्र है।
इसमें क्या होगा कि मनुष्य का जो पार्ट है, इसके यहाँ पे यह अपने बच्चे को यानी जीवित रहेगा, जीवित रहने के बाद यह अपने में से बीजाणु बनाएगा, यानी कि एक गोलाकार आकृति बनाएगा। जिस आकृति में, इस आकृति के बाद आपका इससे कुछ बच्चे इनके पैदा होंगे, यानी इनके अंदर जनन की क्रिया होगी और छोटे-छोटे अंशाणु आपके बनेंगे। यानी कि मनुष्य के शरीर में यह जो आपका मादा एनोफिलीज मच्छर के द्वारा प्लाज्मोडियम है, शरीर में जाएगा तो बनेगा बीजाणु। बीजाणु अपना जीवन यापन हमारे शरीर के आंत में करेगा। उसके बाद आंत में जीवन यापन करने के बाद ये क्रिया करेगा प्रजनन का। प्रजनन के बाद बनेगा आपका अंशाणु, यानी यह अंशाणु धीरे धीरे अपनी जनसंख्या को हमारे शरीर में फैलाएगा। यह अंशाणु धीरे धीरे फैलकर हमारे लाल रक्त कोशिका तक पहुंचेगा। यह लाल रक्त कोशिका जो है, इसे क्या करेगा, लाल रक्त कोशिका को तोड़ने का काम करेगा। यहाँ पे फ्रेंड्स दिखाई दे रहा होगा येलो कलर का पार्ट बीच वाला, यह आपका येलो कलर का जो पार्ट है, ये बीच का यहाँ पे जो येलो कलर का पार्ट आपको दिख रहा है, यह येलो पार्ट आपका ऐसा है कि प्लाज्मोडियम की वजह से लाल रक्त कोशिका का टूटने का पहचान है। यानी फ्रेंड्स यह दो तरह से, यानी कि लाल रक्त कोशिका आपके यानी किस फॉर्म में, यानी कि अंशाणु लाल रक्त कोशिका को पहुंचेगा और लाल, लाल रक्त कोशिका टूटकर मुंद्रिकाणु में बदल जाएगा और मुंडिकाणु के बदलने के बाद फिर साइजोंट के रूप में और फिर अंशाणु के रूप में, यानी कि इसके शरीर के अंदर लाल रक्त कोशिका से होकर इसका जीवन यापन हमारे आंत वाले हिस्से में ही पूरी तरह यह हमारे आंत में ही इसका जीवन यापन चलता रहता है, यानी जिसके वजह से इनकी जनसंख्या हमारे आंत में कभी भी कम नहीं हो पाती है। यानी एक बार मलेरिया का संक्रमण हो जाए तो आपको जल्द ठीक होने वाला नहीं है, क्योंकि इसका जीवन चक्र आपके शरीर के अंदर ही कंटिन्यू रूप से चलता रहता है। फ्रेंड्स अगर आगे बात करें हम लोग कि आगे जब इसके शरीर के अंदर यह जीवन चक्र चलता है, उसके बाद यह जीवन चक्र आगे की तरफ कैसे बढ़ता है, तो यह जीवाणु चक्र जब आपके शरीर में यह है तो यह क्या करता है, जीवाणु के रूप में यानी कि जननाणु के रूप में आपके शरीर के हिस्से में यह फैला हुआ रहता है। जब आपका शरीर किसी अन्य आपके मादा एनोफिलीज मच्छर के कांटेक्ट में आता है तो यह आपके शरीर में जाने के बाद इनकी जो सूंड होती है, सूंड वाले हिस्से में आपका यह प्लाज्मोडियम वाला हिस्सा एंट्री कर जाता है और यही मच्छर फिर किसी दूसरे को जब काटता है तो यहाँ पे आपका वह जो रोगाणु है, वह जो प्लाज्मोडियम वाला हिस्सा है, वह आगे वाले को ट्रांसफ़र कर देता है।
अगर बात करें कि यह जीवाणु इनके शरीर में जाने के बाद किस तरह से अपना कार्य करता है तो यहाँ पे उनके शरीर में, यानी कि जब एक मच्छर एक संक्रमित व्यक्ति को काटता है तो काटने के बाद उनका जीवन चक्र बाहरी रूप में कैसे चलता है तो उनके लिए यह जो जीवाणु है, यह आगे चल के परिपक्व अवस्था में पहले पहुँचता है। पहले तो जब हमारे शरीर में एंट्री की काटा में तो हमारे शरीर में जो छोटा सा प्लाज्मोडियम था, इसे ही अपने सूंड में लेके गया। यह सूंड में जो गया, वह आपका जननाणु था। यह जननाणु आगे बढ़कर परिपक्व अवस्था में फैल गया और परिपक्व अवस्था में जाने के बाद, परिपक्व अवस्था में जाने के बाद यह आपका जो हो गया, फैल गया आपका किसमें, उफा उकाउनेट में के रूप में फैल गया। यानी कि जो उसके शरीर के अंदर, यानी मच्छर के शरीर के अंदर मेन जो लार ग्रंथि है, जिसे हम लोग कहते हैं मिड गॉट। ये देखिए मिड गॉट, यानी इस मिड गॉट में अपना जनन करता है और अपना शरीर का विकास करता है। उसके बाद विकसित होकर यह बीजाणु के रूप में आता है और यह बीजाणु ही जब अगले व्यक्ति को काटता है तो अगले व्यक्ति में जाकर मलेरिया का, यानी कि प्लाज्मोडियम का आपका रोग जो है वो पैदा करता है। फ्रेंड्स, ये है इसका जीवन चक्र, यानी कि एक मच्छर के द्वारा काटने की वजह से आपके शरीर के अंदर बीजाणु बनना, बीजाणु के वजह से अंशाणु बनना, अंशाणु लाल रक्त कोशिका को तोड़ेगा, लाल रक्त कोशिका टूटकर मुंद्रिकाणु में बदलेगा और मुंद्रिकाणु साइजोंट में और फिर अंशाणु में। यह क्रम जो है, यह जो जीवन चक्र है, मनुष्य के शरीर में भी चलता रहता है। उसके बाद यह मुंद्रिकाणु का हिस्सा ही आगे यानी कि जब विकसित हो जाता है तो आपका जननाणु के रूप में हो जाता है। और जब बाहरी मच्छर कोई यानी कि मादा एनाफिलीज का दूसरा मच्छर एक संक्रमित व्यक्ति को काटता है तो वह उसमें का जो प्लाज्मोडियम है यानी कि जननाणु है उसे अपने सूंड में लगा लेता है और सूंड के माध्यम से वह धीरे-धीरे उसके शरीर में बढ़ता है, अंदर जाता है और यह क्या करता है, जननाणु आगे बढ़कर परिपक्व अवस्था में आता है और परिपक्व अवस्था में आने के बाद वह जो मेन लार ग्रंथि है उस लार ग्रंथि में, मच्छर के लार ग्रंथि में फैलती है, जिसके बाद वह विकसित होकर यानी कि जनन करके बीजाणु के रूप में आती है और यह बीजाणु ही आगे चलकर अगले जीव को काटकर उसके अंदर मलेरिया रोग पैदा करता है। यानी कि यह इसका लैंगिक चक्र है, यानी कि जननाणु, जननाणु के बाद परिपक्व अवस्था में आना, परिपक्व अवस्था में आने के बाद यह आपका जो जननाणु है यह बीजाणु के रूप में बनना और बीजाणु धानी जब बनता है तो बीजाणु धानी टूटकर यानी कि अगर बात करें तो यह क्या है आपका मुख्य रूप से बीजाणु बनाता है।
बीजाणु बनाता है, मतलब कि यह हो गया आपका बीजाणु, ये हो गया आपका बीजाणु। अब बीजाणु के अंदर बहुत छोटे छोटे आपके ये बीजाणुधानी हो गया आपका, इसके अंदर छोटे छोटे बीजाणु होते हैं और ये टूटता है तो टूटकर बहुत सारे प्लाज्मोडियम बनाता है और ये प्लाज्मोडियम ही आगे चल के रोगों को पैदा करता है। यानी कि पहले जननाणु आना, जननाणु आना, जननाणु बढ़कर परिपक्व होना, परिपक्व होना, परिपक्व होकर बीजाणुधानी बनाना, बीजाणुधानी से बीजाणु बनना और यह बीजाणु ही आगे चल के प्लाज्मोडियम वाला रोग दूसरे जीव को फैलाना। यह क्रिया जो है आपका कंटिन्यू चलता रहता है। यानी कि फ्रेंड्स ये हो गया आपका कंप्लीट मलेरिया का जीवन चक्र। अगर चाहे तो आप इसे स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या वीडियो को फिर से रिवाइंड करके आप फिर से देखिएगा, आपको क्लियर हो जाएगा फ्रेंड्स। अगर कोई डाउट हो तो आप कमेंट्स कर सकते हैं। देखते हैं फ्रेंड्स अगला पार्ट, यानी कि इसमें के अगले रोग के बारे में। अगला जो रोग है फ्रेंड्स हमारा, वो रोग है हमारा अमीबीय अतिसार, यानी कि अमीबीय अतिसार यानी जिसे हम लोग अमीबीय पेचिस भी कहते हैं। यानी कि यह किसकी वजह से हमारे शरीर में होता है, तो इसके कारक है हमारे एंट अमीबा हिस्टोलिका। इसका नाम है एंट अमीबा हिस्टोलिका। यह भी एक प्रकार का परजीवी है जो कि हमारे शरीर के हमारे शरीर के आंत वाले हिस्से में परजीवी के रूप में रहता है। यानी कि फ्रेंड्स अगर इसके कारण की बात करें तो घरेलू मक्खियों के द्वारा यह फैलती है। यानी घरेलू मक्खी संदूषित भोजन करती है, जिसके वजह से हमारे शरीर में यह रोग फैलती है। अगर बात करें फ्रेंड्स प्रभावित अंग की, तो इससे प्रभावित अंग जो है हमारा बृहत आंत, यानी कि बड़ी जो आंत है, इससे प्रभावित होती है। देखते हैं फ्रेंड्स अगर अमीबीय अतिसार हो जाए तो इनके कौन से लक्षण आपको दिखाई पड़ेंगे, यानी हम कैसे पता लगा सकते हैं कि हमें अमीबीय अतिसार हुआ है, इनके बारे में जानते हैं फ्रेंड्स। तो ये है आपके लक्षण, यानी कि अमीबीय अतिसार के लक्षण। देखते हैं फ्रेंड्स क्या है अमीबीय अतिसार के लक्षण। पहला नंबर लक्षण कोष्ठ बढ़ता, यानी कि कब्जियत, यानी कि आपका जो खाना खाते हैं सही ढंग से पाचन की क्रिया नहीं हो पाए, जिसके वजह से आपके शरीर में जो मौलिक पदार्थ यानी कि पानी की कमी होगी, जिसके वजह से कब्जियत की समस्या और भोजन सही से नहीं पच पाना, इसकी वजह से आपके शरीर में यह कब्जियत की समस्या उत्पन्न होती है। फ्रेंड्स उसके बाद दूसरी चीज़ जो है आपका उदरीय पीड़ा, यानी कि आपके पेटों में दर्द महसूस होगा, पेटों में दर्द होगा।
फ्रेंड्स, उसके बाद अगर लक्षण की बात करें हम लोग तो होता है आपका पेट में ऐंठन, यानी पेट में ममोरन होगा, उसके बाद पेट में दर्द होगा और उसके बाद आपकी कब्जियत की समस्या होगी। ये आपके लक्षण हैं। अगर चौथे लक्षण की बात करें तो ये है आपका अत्यधिक श्लेष्मल, यानी कि जो आपका कब्जियत होगा, कब्जियत में जो मटेरियल होगी यानी कि मल में श्लेष्मा की मात्रा अधिक होगी। उसके बाद एक और प्रॉब्लम होती है इसके साथ में, एक और लक्षण दिखाई पड़ता है, रक्त के थक्के वाला मल, यानी कि मल में रक्त का अवशेष हिस्सा आपके शरीर से बाहर निकलता है। फ्रेंड्स, ये अमीबीय अतिसार के लक्षण है, यानी कि कोष्ठबद्धता यानी कब्जियत, उदरीय पीड़ा यानी कि पेट में दर्द, और उसके बाद पेट में ऐंठन होना, उसके बाद अत्यधिक श्लेष्मल यानी कि श्लेष्मा वाला मल निकालना, उसके बाद रक्त का थक्का वाला मल, ये सभी लक्षण आपको अमीबीय अतिसार के लक्षण हैं। फ्रेंड्स, अगर बात करें अगले रोग के बारे में हम लोग, तो अगला रोग है हमारा एस्केरिस्ता। एस्केरिस्ता यह भी एक कृमि के द्वारा होने वाला रोग है। इसके अगर कारक की बात करें तो यह है आपका परजीवी एस्केरेसिस। आपके शरीर में परजीवी के रूप में रहने वाला कृमि एस्केरेसिस एस्केरिस्ता रोग को आपके शरीर में उत्पन्न करता है। अगर बात करें कि वास्तव में ये एस्केरिस्ता आपके शरीर में होता कैसे है, इसके क्या कारण है, तो इसके कारण के तो फ्रेंड्स इसके जो कारण है मेन, वो कारण है आपका संदूषित पानी, साग सब्जी, यानी कि साग सब्जी यानी संदूषित पानी पीजिए या साग सब्जी खाइए या संदूषित फलों के खाने की वजह से आपको यह रोग होता है। यानी जिस व्यक्ति को भी एस्केरिस्ता नामक रोग है, उसके मल की वजह से यानी मल त्याग की वजह से, खुले में शौच करने की वजह से, वह जो मल में जो आपका परजीवी एस्केरिस्ता है उसकी कुछ मात्रा होती है, जिसके वजह से वह उससे बह कर जाने वाली नदी तालाब में पानी में चला जाए या फिर उस पानी का अवशोषण किसी पेड़ पौधे द्वारा किया जाए तो उनमें वह जो आपका परजीवी है एस्केरेसिस, वह उसके शरीर में यानी कि पेड़ पौधों में या पानी में या फलों वाले चीज़ों में यह फैल जाती है और उनका सेवन करने से अच्छे आदमी को भी यह एस्केरिस्ता नामक रोग हो जाता है। फ्रेंड्स, अगर बात करें कि प्रभावित अंग यानी कौन सा अंग ज़्यादा प्रभावित होता है इससे, तो वो है आपका आंत, यानी कि यह रोग आंत, क्योंकि जो भी खाने पीने की सामग्री है तो पाचन के लिए मुख्य रूप से तो आंत ही जिम्मेवार होता है, तो इसलिए जो भी चीज़ें खाती है, खाई जाती है और सभी के सभी आंत में जाकर संक्रमण करती है, जिसके वजह से सबसे अधिक एस्केरिस्ता से हमारा जो अंग प्रभावित होता है वह अंग है आंत। देखते हैं फ्रेंड्स कि क्या लक्षण हमें दिखाई पड़ेंगे अगर एस्केरिस्ता नामक रोग हो गया तो।
फ्रेंड्स, अगर लक्षण की बात करें इसके रिश्ता के लक्षण, यानी कि कौन-कौन से लक्षण आपको दिखाई पड़ेंगे। पहला नंबर आंतरिक रक्त स्राव, यानी कि आंत में रक्त का स्राव होगा, आंतरिक रूप से आपका क्षरण की वजह से आंतरिक रूप में रक्त का स्राव होगा। दूसरे लक्षण की बात करें तो पेशीय पीड़ा, यानी कि जितने भी आपके मांसल या पेशीय वाला हिस्सा जैसे हाथ, पैर का हिस्सा, इन सभी चीज़ों में जकड़न महसूस होगा, दर्द महसूस होगा। फ्रेंड्स, अगर तीसरे कारण की बात करें तो ज्वर यानी कि फीवर भी आपको होगी, यानी इसके रिश्ता में ये भी होगा। अगर चौथे लक्षण की बात करें तो अरक्तता और आंत का अवरोध। अरक्तता का मतलब होता है कि आपके शरीर में रक्त की कमी, यानी आपके शरीर में खून की कमी हो जाएगी, यानी आपके शरीर में आयरन की मात्रा की कमी हो जाएगी। यानी इसके रिश्ता के ये मुख्य चार लक्षण हैं। यानी अधिक रूप में आंतरिक रूप में रक्तस्राव होगा, कंफर्म है जब रक्तस्राव होगा तो आपके शरीर में रक्त की कमी आएगी ही। और पेशीय पीड़ा, जब रक्त की कमी होगी आपके शरीर में हीमोग्लोबिन की कमी आ जाएगी तो आपके शरीर में ब्लड सर्कुलेशन कम हो जाएगा, जिसके वजह से आपके शरीर में पेशियों में पीड़ा, पेशियों में जकड़न महसूस होगा। और जब पेशीय में जकड़न महसूस होगा तो ज्वर होना यानी फीवर होना स्वाभाविक है। देखते हैं फ्रेंड्स अगले के बारे रोग के बारे में, जहाँ तक मुझे अंदाज़ा है आपको क्लियर हो गया होगा। अगर क्लियर नहीं हो तो वीडियो को रिवाइंड करके फिर से देख सकते हैं फ्रेंड्स। देखते हैं फ्रेंड्स अगले रोग के बारे में। अगला रोग है हमारा दाद। दाद की बात करें हम लोग तो दाद के मुख्य कारक है आपका माइक्रोस्पोरम। आपका इस तरह से बहुत सारे वंशज के आपके जो कृमि है जिसके वजह से आपके शरीर में दाद होता है। यह एक वंश का नाम है, एक जीनस का नाम है दाद का, जिसके वजह से आपके शरीर में दाद होता है। इस तरह से बहुत सारे और भी आपके वंशज हैं जो कि आपके दाद जैसे गोल कृमि को उत्पन्न करते हैं। फ्रेंड्स, अगर बात करें हम लोग कि इसके कारण, तो वास्तव में यह दाद फैलता कैसे है, तो मिट्टी से या किसी संक्रमित व्यक्ति के कपड़े के इस्तेमाल से। अगर किसी को दाद है, खुजली है, अगर उससे संदूषित कपड़े यानी कि उसके कांटेक्ट में आए हुए उनके कपड़े, तौलिए का इस्तेमाल अगर आप करते हैं तो कंफर्म है कि वह दाद की बीमारी आपको भी आ जाएगी। यानी कि आपको संक्रमित व्यक्ति से या फिर आपके मिट्टी के सामान्य रूप से संदूषित मिट्टी से सामान्य रूप से दूरी बना के रखनी है।
अगर फ्रेंड्स बात करें कि सबसे ज़्यादा प्रभावित अंग कौन सा होता है तो प्रभावित अंग है आपकी त्वचा, यानी कि सबसे अधिक आपको प्रभावित जो भाग होता है वह है आपकी त्वचा। यानी कि दाद जब होती है, खुजली जब होती है तो बॉडी में आपकी सल्क की तरह आपकी अलग-अलग रूखे रूखे से त्वचा हो जाती है। यानी कि सबसे अधिक प्रभावित अंग की बात करें दाद से तो वह है आपकी त्वचा। फ्रेंड्स अगर कुछ लक्षण की बात कर ले इसके, तो इनके मुख्य लक्षण जो है आपके, उन लक्षणों में पहला लक्षण है आपका सूखी सल्की त्वचा, यानी कि त्वचा पे सूख जाएगी, यानी कि नमी की मात्रा कम हो जाएगी, सल्क की तरह हो जाएगी। अगर दूसरे लक्षण की बात करें तो सल्की नाखून, यानी कि नाखून आपका सल्की रूप में हो जाएगा, या मतलब कि उसके ऊपर रूखापन या फिर आपको देखने में कुछ भद्दा सा नमी की कमी महसूस होगी। अगर फ्रेंड्स तीसरे लक्षण की बात करें तो वह आपका खुजली करना, यानी बॉडी के अलग-अलग हिस्से में खुजली होना, ये दाद के मुख्य लक्षण है। फ्रेंड्स ये पॉइंट आपको क्लियर हुए होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक कीजिएगा। सब्सक्राइब अब तक नहीं किए हो तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा। Thank you to watch complete my video. Thank you very much friends.